भारत बनाम न्यूजीलैंड के बीच दूसरा टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबला भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी एकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ में खेला जाना है। इस मुकाबले में टीम इंडिया के लिए जीत हासिल करना अनिवार्य है, क्योंकि अगर भारतीय टीम ने मुकाबला गंवा दिया तो सीरीज भी गंवानी पड़ेगी। और तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाना है, उसमें मात्र औपचारिकता पूरी करने भारतीय टीम उतरेगी। लेकिन अब दूसरे टी ट्वेंटी से पहले हार्दिक पांड्या को अपनी सलामी जोड़ी पर काम करना होगा। हार्दिक पांड्या ने टी ट्वेंटी सीरीज शुरू होने से पहले एक बात तो कंफर्म कर दी कि भाई वो पृथ्वी शॉ को तो इस टी ट्वेंटी सीरीज में आजमाने वाले नहीं हैं, लेकिन अब कहीं ना कहीं टी ट्वेंटी सीरीज में पृथ्वी शॉ को आजमाना जरूरी हो गया है। इसके दो बहुत बड़े कारण हैं और वो दोनों कारण ही भारतीय सलामी बल्लेबाज हैं, शुभमन गिल और ईशान किशन। ईशान किशन की बात करें तो दोहरा शतक लगाने के बाद से उनके क्रिकेट जीवन में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। ओडीआई से लेकर के टी ट्वेंटी I दोनों प्रारूप में बल्लेबाज फ्लॉप रहे हैं। टी ट्वेंटी क्रिकेट में तो पिछली दस बार ईशान किशन की उठा ले तो बल्लेबाज सिर्फ दो बार ही थर्टी प्लस का स्कोर कर पाए हैं, उसमें भी उन्होंने तीस से ज्यादा गेंदें ले ली। वहीं शुभमन गिल की बात करें तो बल्लेबाज ने इसी साल श्रीलंका के विरुद्ध डेब्यू किया। चार मैच खेलते हुए अब तक शुभमन गिल सोलह दशमलव दो की औसत से मात्र पैंसठ रन बना पाए हैं। ये कहीं ना कहीं भारतीय टीम के कप्तान हार्दिक पांड्या को संकेत है कि टी ट्वेंटी सीरीज में पृथ्वी शॉ जैसे धाकड़ बल्लेबाज को एक बार आजमाया जा सकता है। कहीं ना कहीं पृथ्वी शॉ के टीम में आने के संकेत पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में भारतीय टीम की बैटिंग को देखने के बाद अंदाजा लग गया है, क्योंकि ना तो ईशान किशन फॉर्म में नजर आ रहे हैं, ना ही वो वनडे वाली फॉर्म शुभमन गिल की टी ट्वेंटी में है। तो ऐसे में पृथ्वी शॉ भारत के लिए एक सलामी जोड़ी में रास्ता नजर आ रहा है। लेकिन अब देखना दिलचस्प रहेगा कि क्या दूसरे टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले में टीम इंडिया के कप्तान हार्दिक पांड्या पृथ्वी शॉ को मौका देंगे या फिर वो ईशान किशन और शुभमन गिल की ही सलामी जोड़ी के साथ पूरी सीरीज में खेलते नजर आएंगे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के साथ।